हेलो फ्रेंड्स आज मैं किंडल जैसे ब्रांट की और से आने वाला वाशिंग मशिन का 2 मीटर का आटर आउटलेट पाइप लेकर आया हूँ जो कि हमने फ्लिपकाट से ओर्डर किया था और ये हमें सिर्फ 128 रुपीस में मिल गया है तो ये प्रोड़क्ट कैसा आता है ये आज हम आपको इसे रिव्यू करके बताएंगे और इसे वाशिंग मशिन में कैसे फिट किया जाता है ये भी हम आपको बताएंगे ये देखे कुछ इस प्रकार का फ्लिपकाट का पैक हमें मिला है तो चलिए सबसे पहले इसे open करते है तो यह देखे फ्रेंड्स यह कुछ इस प्रकार की बैतरिंग पैकेजिंग में हमें देखने को मिलता है जिसमें आप यहाँ पे देख सकते हैं किंडल की branding दी गई है और यह एक ISO 9001-2015 certified company है तो यह एक branded product है और आपको इसकी quality को लेके कोई भी issue नहीं होगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का water outlet pipe आपको मिलता है और यहाँ पे आप नीचे की तरफ देख सकते हैं कि इसमें आपको एक मीटर से लेके 5 मीटर तद के कोई भी size के pipe मिल जाएंगे चलिए अभी पीछे की तरफ देख लेते हैं पीछे की तरफ एकदम plane दिया गया है तो चलिए अभी इस ओपन करते हैं यह देखें फ्रेंड्स यह 2 मीटर का pipe को चितना लंबा आता है और 2 मीटर का outlet pipe कोई भी washing machine के लिए enough है इससे बड़े pipe की आपको जरूरत भी नहीं पड़ेगी और यह काफी अच्छी quality का pipe आता है चलिए मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे आप इसे नस्दिक से देख पाएंगे यह देखें इसकी plastic की quality काफी अच्छी है और यहाँ पे भी आप देख पाएंगे और साथी में यह दूसरा portion भी आप देख पाएंगे जो की washing machine के अंदर लगेगा चलिए अभी देखते हैं के इसे washing machine में कैसे insert किया जाता है इस water outlet pipe को बदलने के लिए आपको सबसे पहले अपने पूराने वाले pipe को निकालना होगा तो चलिए इस पूराने वाले pipe को निकालते हैं यह देखें यह काफी tight pipe है क्योंकि इसमें ring लगी हुई है तो पहले इस ring को निकाल लेते हैं ring को थोड़ा सा हटाने के बाद आपको इस pipe को anti-clockwise गुमाना होगा कुछ इस प्रकार से आप इसे निकाल सकते हैं तो यह देखें यहाँ पे हमारा नया pipe लगेगा तो friends pipe में ऐसे दो end आते हैं उसमें से यह वाले end को हमें यहाँ पे लगाना है अब इस pipe को insert करने के लिए यह जो ring दी गई है उसे हमें पहले pipe में insert करना होगा तो चलिए सबसे पहले उसमें यह ring को लगाते हैं यह देखें simply ring को प्रेस करके आप इसमें insert इसे कर सकते हैं कुछ इस प्रकार से तो यह insert हो जाएगी चलिए अब इस pipe को machine में fit करते हैं यह देखें simply इसे fit करने के बाद आप इसे clockwise गुमाईए clockwise गुमाने के बाद आप ring को ऐसे प्रेस करेंगे तो उसके उपर ring लग जाएगी यह देखें यह एकदम tight हो चुका है और काफी अच्छे से place हो चुका है तो एक चीज मैं आपको बता दूँ कि यह एक universal pipe है तो यह किसी भी washing machine में चलेगा लेकिन एक चीज आपको ध्यान रखना है कि आपका washing machine fully automatic top load washing machine होना चाहिए अभी हम देखते हैं कि इस pipe की length कितनी है तो उससे आपको एक roughly idea आएगा कि यह कितना लंबा pipe आता है यह देखिए आप machine के साथ इसे attach हुआ देख सकते हैं और साथी में उसकी लंबाई भी देख सकते हैं हमने यह 2 meter का pipe order किया था तो 2 meter का pipe कितना लंबा आता है यह आप देख सकते हैं तो आप अपनी जरूरत के इसाब से इसे order कर सकते हैं और मैं आपको recommend करूंगा कि कोई भी normal washing machine में 1,5 meter से लंबे pipe की कोई जरूरत ही नहीं है तो आप 2 meter का pipe मगवाने के बजाए 1,5 meter का ही pipe मगवाईए तो वो आपके लिए enough रहेगा अगर आप इस product से related कोई भी सवाल हमें पूछना चाते हैं तो नीचे comment section में comment करके हमें जरूर पूछिए हम जितना जल्दी हो सके उसका answer देने की कोशिश करेंगे तो चलिए friends मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए टाटा बाबाई